अब हम बात करेंगे डिफ्यूज्ड एयर aeration सिस्टम, ठीक है। क्या प्रीवियस में हमने बात करी थी टाइप्स ऑफ aerator के ऊपर और हम gravity aerator और स्प्रे aerator को डिस्कस कर चुके थे। अब बात करेंगे हम डिफ्यूज्ड एयर aeration सिस्टम के ऊपर, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि मैं मोहन हूं और स्वागत है आपका हमारे इस youtube channel पर DIGITECH EDUCATION पर। अब हम बात करेंगे कि जो डिफ्यूज्ड aeration सिस्टम है उसके अंदर हम कैसे डिफ्यूजन कराते हैं, किसका, एयर का। तो ध्यान देना, जैसे कि नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि air diffusion aerator है या फिर डिफ्यूज्ड एयर aeration प्रोसेस है। तो इसमें क्या करते हैं, हम एक टैंक कंस्ट्रक्ट कराते हैं। ध्यान देना, डिफ्यूजन टैंक, ये जो टैंक मैं बता रहा हूं आपको जहां पर ये एरो मूव कर रहा है या ऐसे सुन, ये मेरा एक टैंक होता है, ठीक है। इस टैंक की जो हाइट रहती है जनरली मैं 2.5 मीटर से तो 4 मीटर तक ले लेता हूं, ठीक है। जो टैंक की जो हाइट है हमारी इतनी होनी चाहिए या डेप्थ आप उसको बोल सकते हो, पहली बात। दूसरी बात ये है यहाँ पर कि आप परफोरेटेड पाइप्स, ये जो पाइप्स लग रहे हैं इनको मैंने क्या बोला है, इन पाइप को बोल रहा हूं मैं परफोरेटेड पाइप्स। इन परफोरेटेड पाइप्स को मैं बॉटम ऑफ द टैंक बिछा देता हूं। क्या करता हूं, इन पाइप्स को मैं बॉटम ऑफ द टैंक बिछा रहा हूं, ठीक है। अब इन पाइप्स को मैं बॉटम ऑफ द टैंक बिछा देता हूं और यहां पर मैंने एक एयर कंप्रेसर लगा रखा है। इन पाइप का कनेक्शन सीधा इस एयर कंप्रेसर से होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो स्टेप है वो पहले सुनते जाइए, बाद में आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो यहां तक क्लियर हुआ कि मैंने क्या किया, एक पहले मैं टैंक बनवा रहा हूं, टैंक जिसकी डेप्थ मेरी 2.5 से तो 4 मीटर तक हो सकती है। दूसरी बात कि मैं इस जो टैंक है इसके बॉटम में परफोरेटेड पाइप्स को बिछा रहा हूं जिसका कनेक्शन मेरे सीधे किससे है, कंप्रेसर से है, जिसके अंदर मेरी कंप्रेस्ड एयर रखी होती है और उस एयर को मैं यहां पर पास कराऊंगा। फिर थर्ड स्टेप में क्या है, थर्ड स्टेप में मेरी है कि एक साइड से मैं रो वाटर को इसके अंदर डालता जाऊंगा टैंक के अंदर। और ये ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो रो वाटर आ रहा है ये मेरा कंटिन्यूअस सप्लाई से होता है। क्या कंटिन्यूअस सप्लाई होती है जिसका डिटेंशन टाइम मेरा 15 मिनट का होता है। क्या बोला है कि जो इनलेट आप कर रहे हैं यहाँ से रो वाटर जो आपका आएगा ये कंटिन्यूअस सप्लाई होगा जिसका डिटेंशन टाइम जो रहेगा 15 मिनट रहेगा। मतलब यहाँ से आपने वाटर को सप्लाई कर दिया, टैंक भर गया, वाटर इस टैंक के अंदर 15 मिनट तक रुका रहना चाहिए और फिर ये निकल जाएगा यहाँ से। फिर से आप यहाँ पर वाटर आएगा, वो दूसरा वाटर भी 15 मिनट तक यहाँ पर रुका रहेगा एंड फिर से वो ट्रीट होने के बाद बाहर चला जाएगा। क्लियर है?
तो ये इसकी प्रोसीजर है। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, पूरा सुनना ध्यान से। मैंने एक टैंक लिया, टैंक में मैंने परफोरेटेड पाइप्स लगाए, परफोरेटेड पाइप्स लगाए, साथ में मैंने एक पॉइंट से क्या किया, एक पॉइंट से मैंने इनलेट दिया इसको, दूसरी साइड से मैंने इसमें एक कंप्रेस्ड एयर का सप्लाई की, क्या किया, कंप्रेस्ड एयर सप्लाई करी। अब ये जो कंप्रेस्ड एयर है इसके अंदर कुछ प्रेशर होगा, ये कंप्रेस्ड एयर जो है ये यहाँ से जैसे ही बॉटम ऑफ द टैंक निकलेगी तो ये वाटर के अंदर से पास होएगी, वाटर के अंदर रहेगी तो वाटर के अंदर से पास होने की पूरी पूरी कोशिश करेगी, ठीक है, क्या करेगी, वाटर के अंदर से पास होने की कोशिश करेगी। तो इस जो कंप्रेस्ड एयर के अंदर है हमारा क्या होगा, O2 होगा। तो ये जब इस वाटर के अंदर से पास होने की कोशिश करेगी तो ये जो O2 है ये इस वाटर के अंदर मिक्स हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। यही हम चाह रहे थे क्या, कि ऑक्सीजन को कैसे ना कैसे करके वाटर के अंदर क्या कराना है, हमें रो वाटर के अंदर मिक्स कराना है, ठीक है। तो ये इसके अंदर मिक्स हो जाएगी और 15 मिनट तक ये प्रोसीजर हमारा चलता रहेगा और 15 मिनट बाद ये वाटर ऑटोमेटिकली इस टैंक से बाहर आ जाएगा, जो कि हमारा एरिएटेड वाटर होता है। And the same process keeps gone, मतलब क्या बोल रहा हूं मैं कि ये सेम प्रोसेस जो है टी इज इक्वल्स टू 15 मिनट का जो डिटेंशन टाइम लिया है वो हमारी प्रोसेस चलती जाएगी चलती जाएगी, ऐसे कई बार ये हमारे यहाँ से वाटर का एरिएटेड वाटर हम लोग निकालते जाएंगे, ठीक है। ध्यान देना, क्या बोल दिया, समझ आया मैंने अभी तक क्या एक्सप्लेन किया, जो मैंने बोला है सब यहाँ पर आपके लिए मैं लिख के लाया हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इसको आपको डाउनलोड करना है तो हमारी वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट यहाँ पर क्लियर है कि परफोरेटेड पाइप्स, देखो परफोरेटेड पाइप्स का मतलब मैं आपको बता देता हूं कि ऐसे कुछ पाइप्स होते हैं जिनके अंदर क्या आते हैं, छेद होते हैं, गड्ढे हैं, मतलब कि अगर यहाँ से आप पानी इसके अंदर फ्लो कराओगे तो यहाँ पर प्रेशर से जो वाटर ड्रॉपलेट रहेगा, या बोल सकते हैं अगर इनके अंदर आपने एयर फ्लो कराई, सपोज मैं यहाँ पर इस केस में एयर यहाँ से भेज रहा हूँ, तो जो एयर से यहाँ से इन, इन जो होल से इन होल्स से बाहर निकलेगी, ठीक है, और इसी ऐसे पाइप को हमने बोल दिया परफोरेटेड पाइप्स। क्लियर हुआ? सेकंड पॉइंट भी मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो जाएगा अगर आप पढ़ेंगे। थर्ड चीज मैंने आपको बता दी, यहाँ पर आप ये बोलेंगे कि सर आपने 2.5 से तो 4 तक बताई, तो ये 3 मीटर हो सकती है या 4 मीटर हो सकती है, ठीक है। साथ में जो डिटेंशन टाइम है वो भी मैंने यहाँ पर लिख दिया, वो कितना होता है हमारा 15 मिनट्स का होता है। और जो क्वांटिटी, यहाँ पर एक और बात जो है कि अगर 1000 लीटर वाटर आप ट्रीट कर रहे हैं तो उसके लिए आपको इतना वाटर, इतना क्या लगेगा, डिफ्यूज्ड एयर लगेगी आपको, ठीक है। क्लियर हुआ? तो यही बस चीजें हैं जो कि इसमें मैंने आपको एक्सप्लेन करी है, मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। तो आइए नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे नेक्स्ट टाइप के aerators.